And welcome back to Sport Circle. मेरा नाम है सुजय और आज के वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं एक movie की। I know ये एक movie review चैनल नहीं है, हम लोग एक स्पोर्ट्स चैनल हैं, बट ये movie है maidaan, जो रियल स्टोरी पे बेस्ड है, real story of Indian football के ग्लोरी डेज पे बेस्ड है। तो थोड़ी सी बात इसके बारे में करना बनता है। सबसे पहले तो ये movie देख के एक क्वेश्चन आया मेरे दिमाग में। movie की बात करने से पहले ये क्वेश्चन की बात करना चाहता हूँ मैं। क्या हम अभी भी 1950s और 60s में हैं फुटबॉल टर्म्स में? इस movie में कुछ कुछ इश्यूज रेज किए गए थे एंड I believe वो आज तक अप्लाई हो रहे हैं अनफॉर्चुनेटली। आज तक हमारा डोमेस्टिक सर्किट उतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है अनफॉर्चुनेटली। आज तक हमारा ज़्यादा फोकस सीनियर प्लेयर्स पे रहता है, यंग प्लेयर्स को उतना ज़्यादा डेवलपमेंट के अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रहे, उतना ज़्यादा चांसेस नहीं मिल रहे अपने आप को प्रूव करने के लिए। आज तक बहुत ज़्यादा politics है फेडरेशन में, करप्शन, अपने अपने बेनिफिट सब देख रहे हैं, ये सारे इश्यूज अभी तक हैं। आज तक लोग रीजनल डिवाइड्स क्रिएट करने के चक्कर में लगे हुए हैं। तो क्या सत्तर साल में हम लोग सेम इश्यूज से डील कर रहे हैं अभी तक? क्या सत्तर साल में हमारा कुछ भी नहीं हुआ है एंड हम वही हैं, बाकी सारे बहुत आगे निकल गए हैं, क्योंकि हम लिटरली उन्हीं चार पांच इश्यूज से डील करते जा रहे हैं बार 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 घूम फिर के एक साइकिल में। That is something to think about, क्योंकि ये सारी चीज़ें एक्चुअली थोड़ी सी बढ़ी गई होंगी, कम नहीं हुई है अभी तक। सैड। अब बात करें अगर movie की, overall good movie, overall important movie, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कहानी है। आज तक ये सारे प्लेयर्स लेजेंड्स हैं, अनफॉर्चुनेटली हम लोगों को इनके बारे में पता नहीं है। जो इस movie के सेंट्रल कैरेक्टर हैं, लीड कैरेक्टर हैं, अ, syed Abdul Rahim, Rahim Saab जैसे अभी तक लोग उनको जानते हैं, movie में भी उनको ऐसे ही एड्रेस किया गया है। Rahim Saab true legend of Indian football, उनसे बड़ा आज तक कोई नाम नहीं हुआ है अभी तक। उनकी कहानी सबको बताना बहुत इंपॉर्टेंट था, no doubt, and I am glad एक जो हमारा main stream Hindi movie industry है उन लोगों ने ये कोशिश करी है। कास्टिंग अच्छी है, बहुत बहुत एक्यूरेट लोग हैं, ऑलमोस्ट कई कई प्लेयर्स का तो बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ हैं उन जो एक्टर्स कास्ट किए हैं और जो उस टाइम पे वो प्लेयर्स दिखते थे, तो that is something good. Ajay Devgn साहब ने अच्छी एक्टिंग करी है, that is really good. Overall एक अच्छा सॉलिड अटेम्प्ट उस टाइम के हमारे स्पोर्टिंग हिस्ट्री को एक अच्छे तरीके से प्रेजेंट करने का। फुटबॉल जो दिखाया है इसमें वो अच्छे से दिखाया है, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको देख के लगे कि यार क्या ही खेल रहे हैं, क्या कर रहे हैं यार, ये बस हम लोग कैमरा हिला रहे हैं ये लोग। ऐसा लगा बीच बीच में कि यार जो एक्टर्स इन लोगों ने कास्ट किए हैं उन लोगों ने फुटबॉलिंग पे भी मेहनत करी है इस movie के लिए, अपार्ट फ्रॉम जस्ट उनकी एक्टिंग और ये सब। That was good, that was overall good. एक और अच्छी बात, बहुत सारी मूवीज आजकल खासकर एक वो जो हिंदू मुस्लिम वाला एंगल जान के डाल देते हैं जस्ट बिकॉज रहीम साहब एंड ऑल ऑफ दैट, वो जो टेम्पटेशन था इससे ये दूर रहे हैं, दैट वाज गुड। हाँ, बंगाली नॉन बंगाली वाला डिबेट जो उस टाइम पे चला था थोड़ा सा 1950s के मिड में, वो दिखाया है, थोड़ा सा ओवर ही दिखा दिया है वो, but that is where we are. अब आते हैं उन चीज़ों पे जहाँ पे I didn't appreciate it fully. इसी वजह से मैं कह रहा हूँ गुड है, बहुत अच्छी हो सकती थी। मैं जेन्युइनली, जेन्युइनली बहुत हाई होप्स के साथ गया था कि यार indian football के उन दिनों पे एक movie बन रही है, बहुत मज़ा आएगा देखने में। बहुत सारी चीज़ों में कहीं पीछे रह गए हम लोग। ड्रामेटाइजेशन के चक्कर में जो ये लोग फिक्शनलाइज करते हैं चीज़ों को, वो तो करते ही हैं, हर movie में करते हैं। drama दिखाना होता है इनके हिसाब से, जो ऑलरेडी उस टाइम का drama था, जो ऑलरेडी स्पोर्ट का खुद का drama होता है, समहाउ बॉलीवुड वालों के लिए इनफ नहीं होता। वो इन्हें लगता है कि और दिखा दो, और दिखा दो, और कुछ कर दो, वो करा इन्होंने। एंड वो चक्कर में जो फिक्शनलाइज करी हैं चीज़ें, उनमें से कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हो गई जो थोड़ी ज़्यादा हो गई। इनफैक्ट जो एक एंगल है, आई नो अगेन अगर आपको स्पॉयलर्स नहीं चाहिए तो बाद में आना इस वीडियो पे, पर वो जो एक एंगल है जो रहीम साहब को सैक कर दिया फिर वो वापस आए, वो कभी नहीं हुआ है। तो that was a weird detail to add. Apart from that, जो एक ओवर फोकस था विलनाइजेशन पे लोगों की, जो एक कैरेक्टर हैं जो फुटबॉल फेडरेशन में प्रेसिडेंट बन जाते हैं बाद में, और एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं जो ये दो लोग बस हाथ धो के रहीम साहब के पीछे पड़े हुए हैं बिकॉज ये बंगालीज को ऐड नहीं कर रहे हैं टीम में, वो थोड़ा ओवर हो गया। उसकी जगह फोकस ये एक्चुअली कर सकते थे बाकी चीज़ों पे, रहीम साहब के सैक्रिफाइसेस पे फोकस कर सकते थे और ज़्यादा, रहीम साहब के जीनियस पे और फोकस कर सकते थे ज़्यादा कि यार why is he that big a deal, why is he being able to motivate इतने अच्छे से एक ऐसी टीम को जिनके पास बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है, उसको ये इतनी बड़ी-बड़ी चीज़ें कैसे करवा रहे हैं, वो डिटेल इन लोगों ने ज़्यादा फोकस नहीं किया। ठीक है, अच्छी बात है, अंडरस्टेटेड, बहुत सारी स्पीचेस नहीं, ये नहीं वो नहीं, पर कुछ थोड़ा सा ऐड करना बनता था। 1951 में एशियन गेम्स में हमने गोल्ड जीता था, वो इन्होंने दिखाया नहीं। 1952 से शुरू होती है movie, वो भी रहीम साहब के अंडर ही जीता था। अगर एक आदमी की ग्रेटनेस आप दिखा रहे हो एक movie में तो वो तो दिखाओ। इंडिया ने आज तक दो एशियन गेम्स गोल्ड मेडल जीते हैं, इस movie में सिर्फ एक दिखाया, क्यों? अगर आप उस आदमी की पिक्चर बना रहे हो तो उसी की तो पूरी लाइफ दिखा दो। That was, that was I, I didn't agree with that. उसके अलावा जो प्लेयर्स दिखाए हैं, all of them legends, absolute legends. Chuni Goswami, PK Bannerjee, Tulsidas Balram, ये सारे नाम, नेविल डिसूजा, ये सारे नाम बहुत बहुत कुछ कर गए थे indian football के लिए उन दिनों में। हम लोगों ने कोशिश करी है बीच बीच में इन सब के बारे में थोड़ी थोड़ी बात करने की। अगर हम इतने छोटे स्केल पे कोशिश कर सकते हैं तो आप इतने करोड़ों रुपए खर्च के जस्ट बिकॉज कि आपने विलन्स दिखाने हैं, आपने politics दिखाना है, सारा टाइम politics को मत दो ना। एंड हर स्टोरी में इतना बड़ा विलन नहीं चाहिए होता। मोस्ट स्टोरीज में, स्पेशली इंडियन कॉन्टेक्स्ट में, इंडियन स्पोर्ट्स के कॉन्टेक्स्ट में, सर्कमस्टांसेस विलन होते हैं इनफ। आपको अलग से बहुत बड़े विलन्स क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। Rahim Saab की ग्रेटनेस डज नॉट नीड इतने बड़े विलन्स। उन्होंने बहुत चीज़ों के साथ स्ट्रगल किया था उस टाइम पे। ये जो कैरेक्टर्स इन्होंने क्रिएट किए थे, that took away from what it could have been. जो ग्रेटनेस ये लोग दिखा सकते थे वो इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करने के चक्कर में रह गए ये लोग, and that is a very very sad part. Overall good movie, again overall good performance, overall good attempt. कई चीज़ें काफ़ी एक्यूरेटली दिखाई हैं, कई चीज़ें बहुत ज़्यादा ऐसी हैं जो हम सबको पता होनी चाहिए, अनफॉर्चुनेटली बहुत कम लोगों को पता है। तो उस रिगार्ड में एक Important Movie है, मैं ये फिर से बोलता हूँ, एंड देखनी बनती है नो डाउट। अनफॉर्चुनेटली बहुत लोग नहीं देख रहे इसे, एंड ये भी एक अलग से क्वेश्चन बनाता है कि यार क्या भारत देश एज अ स्पोर्टिंग नेशन कहाँ है हम लोग? क्या हमें बहुत बड़े स्टार्स चाहिए एक स्पोर्ट्स movie देखने के लिए भी? क्या हमारा खुद का कोई इंटरेस्ट लेवल नहीं है इन चीज़ों में? एंड जिस तरह से हम लोग सपोर्ट देखते हैं बाकी चीज़ों का, यहाँ पे भी वो ट्रांसलेट हुआ है, क्योंकि पहले तीन चार दिन में मेरे ख्याल से कुछ खास बिजनेस किया नहीं है इस movie ने। मैं भी जब देखने गया था कोई भी नहीं था थिएटर में, मेरे ख्याल से बीस पच्चीस लोग होंगे हद से हद, पचास भी नहीं होंगे पूरे, पचास तो नहीं थे फॉर श्योर। तो दैट बेग्स अ क्वेश्चन कि यार हम कहाँ हैं as a sporting nation. But I I do hope next time कोई भी ऐसी लेजेंडरी फिगर्स पे ट्रू स्टोरी बनती है, अगर drama के चक्कर में इतना ओवर फिक्शनलाइज ना कर दें ताकि जो रियल चीज़ें हैं, जो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उनके लिए आपके पास टाइम ना बचे। इनफैक्ट तीन घंटे की movie है, उसमें भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी उनके लिए टाइम नहीं बचा, तो आप सोच सकते हो कि कितनी जगह पे इन्होंने टाइम वेस्ट किया है। That is my opinion. I know थोड़ा सा अनपॉपुलर ओपिनियन है, ट्विटर पे सब धड़ धड़ एकदम तारीफ कर रहे हैं, बहुत बढ़िया है, ये है वो है, अच्छी movie है नो डाउट, बट काफ़ी जगह कमी रह गई, एंड that एज समबडी जो बहुत कुछ देखना चाह रहा था इस movie से, बहुत कुछ जानना चाह रहा था इस movie से, वो थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग था मेरे लिए। अगर आप अग्री करते हो तो नीचे कमेंट्स में बताओ, अगर आप डिसअग्री करते हो तो फिर तो ज़रूर से बताओ कि नहीं मेरा ओपिनियन गलत है और ये सब, प्लीज़। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा तो यार नीचे लाइक का बटन दबा दो ताकि यूट्यूब हमारा ज़्यादा लोगों तक पहुंचा दे इस वीडियो को। एंड अगर इस चैनल पे कंटेंट पसंद आ रहा है, हम लोग बैक टू स्पोर्ट्स चले जाएंगे अगले वीडियो में, बार बार मूवीज़ के बात नहीं करेंगे इस, इस, इस चैनल पे। अगर चैनल पे कंटेंट पसंद आ रहा है तो नीचे सब्सक्राइब का बटन वो दबा दो प्लीज़। बाकी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।